तो चलिए friends कुछ और conjunction देखते हैं, चलिए कुछ और example से समझते हैं, conjections को, देखिए हमें पता है कि neither के बाद nor का use होता है हमेशा, neither के बाद हमेशा nor conjection का use होगा और either के बाद हमेशा और conjunction का use होता है, देखिए neither का जो हम use करते हैं, वो दो मेंसे कोई भी नहीं के लिए करें, दो मेंसे कोई भी नहीं के लिए करें, दो मेंसे कोई भी नहीं के लिए होता है, इसका वादा दो मेंसे कोई एक, either or का जो use होता है, वो दो मेंसे कोई एक के लिए होता है, either ram, और शाम, इस परजेंट इंदी क्लास, एदर राम और शाम इस परजेंट इंदी क्लास तो दो है, या तो राम परजेंट है शाम, दोनों से एक तो परजेंट है, तो दोनों में से एक के लिए होता है, दोनों में से एक के अर्थ में होता है, एक के अर्थ में, एदर और का जो जूज होता है और दोनों में से कोई एक करती होता है नाइदर नौर का जूज होता है और दोनों में से कोई भी नहीं की होता है नाइदर राम नौर शाम इस परजेंट इंदी क्लास ना तो राम परजेंट है ना शाम परजेंट इंदी क्लास है तो neither nor means, दोनों में से कोई भी नहीं, either or means, दोनों में से कोई एक परजेंट है, उसलिए example से इसको बेटर देख समझते हैं, देखिए, तो हमारा पहला example है, neither Ram nor Shyam has come, neither Ram nor Shyam has come, तो हमें पता हैं कि neither के बाद, नोर का यूज होता है, यह तो यहाँ पर सही हो रहा है, मतलब जोड़ा सही हूज हुआ है, neither Ram nor Shyam has come, ठीक है, अब देखिए, इसमें एक चीज़ ओर है, देखिए, यह जो helping verb आ रहा है, यह हमें पता है subject किनुसार रहता है, अगर subject single है, तो single helping verb आएगा, अगर subject puller है, तो puller वर helping verb आएगा, तो, अगर subject puller है, तो helping verb भी puller आएगा, तो देखिए, यहाँ पर देखिए, neither Ram nor Shyam has come, अब देखिए, अब subject हम कौन सा चूज करेंगे, देखिए, subject दो हो गए न, Ram और Shyam दोनों subject हैं, और दोनों नोर से चुड़े हुए हैं, तो हम कौन सा subject लेंगे, तो देखिए, हमेशा helping verb के पास वाला जो भी subject होगा, उसके अनुसार आएगा, हमेशा हम यह subject लेंगे, इसका मतलब यह नहीं है, कि हम, हमेशा यही subject लेंगे, अगर यह हैज यहाँ पर होता, हैज Ram और, हैज Ram नोर स्याम कम, तो हम Ram के नुसार लेते हैं, क्योंकि, helping verb के जो पास में जो भी subject होगा, उसके अनुसार ही helping verb आएगा, तो यहाँ पर श्याम के नुसार है, तो यहाँ पर कम क्या रहा है, मुख्य भी third form आ रही है, तो देखिए, हमेशा है स्याम के पास मुख्य भी third form आएगी, अब देखिए, तो क्या है sentence बिल्कूर सही है, second sentence हम देखते हैं, neither Ram nor his friends has come, क्या है sentence सही है, अभी मैंने आपको बता रहे, इसके according बता ही क्या है sentence सही है, neither Ram nor his friends has come, तो यह sentence गलत है, क्योंकि यहाँ पर has नहीं आएगा, यहाँ पर have आएगा, have यहाँ पर आएगा, neither Ram nor his friends have come, क्योंकि हमें पता है helping verb के पास वाल subject लेंगे, तो his friends के पुलरल नाउन है, पुलरल नाउन है, तो have आएगी यहाँ पर, यहाँ देखिएगा, अब देखिए अगला sentence देखते है, has Ram or his friends come, has Ram or his friends come, देखिए मैंने यहीं पर आपको समझाया थे एक्जाम पर, has Ram or his friends come, क्या Ram or उसके दोस्त आए हैं, ठीक है, question वारत सक sentence question पूछ रहा है, has Ram or his friends come, has Ram or his friends come, देखिए, मैंने आपको एक चीज़ बोई, जो helping गरब जिस सब्जेट के पास होगा न, उसी के नुसार क्या है, वो आएगा, देखिए, Ram यहाँ पर पहले उस हो रहा है, राम के साथ, राम के पास में, राम ही इसका क्या होगा, subject होगा, Ram के नुसार ही आएगा, यहाँ पर have ने कर सकते हम, क्योंकि राम की नुसार आ रहा है यहाँ पर, तो जो भी helping me पास में जो subject होगा, उसी की नुसार आएगा, अगर यहाँ होता, तो ये have होता, क्योंकि past में his friend होता, तो इसके नुसार जाता, लेकि यहाँ पर has आ रहा है, क्योंकि Ram के नुसार हो, Ram के past में है, तो has Ram or his friend come, तो ये sentence भी क्या है, बिल्कुल सही है, अब देखिए, अगरा sentence हम देखते हैं, neither of his four sense looked after him, neither of his four sense looked after him, देखिए, neither of, neither of का use हमें पता है, दो में से कोई भी नहीं क्यों होता है, सिर्फ दो के लिए होता है, और neither का use सिर्फ दो ही वेक्तियों के लिए होता है, Neither means 2 में से कोई, कोई भी नहीं, Either means 2 में से 1, जादा के लिए 2 से जादा के लिए use नहीं होगा, नहीं neither होगा, नहीं either होगा, तो ये neither of his fortune, ये अवर चार वेक्तियों की बात कर रहा है भाई, चार वेक्तियों कहां से use होगे, भाई हमें पता है कि सिर्फ दो ही वेक्तियों के लिए ना इदर का यूज हम करते हैं, तो यह sentence गल्थ होगा, यहाँ पर आएगा, रहिए, दो से अधिक में से कोई भी निकली हम नन ओफ का क्या कर सकते हैं, हम यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर क्या दाएगा, नन ओफ आदा लुक्त आफ्र देखिया फ्रेज एक, लुक्त आफ्र हमें समान दिखाई देना, समान, समान दिखना, जैसे हम बोलता है कि तुम उपने पिता के समान दिखाई देता है, तो वो लुक्त आफ्र होता है, तो लुक्त आफ्र होता है, तुम अपने पिता के जैसे दिखाई द करेंगे अगर देखिए यहां पर neither of his two cents होता ना तो sentence सही होता है लेकि 4, 3, 4, 5 जितने भी उपर जाएगा तो हम none of use करेंगे तो यह sentence गलत है यहां पर none of आएगा neither of के सान पर अब देखिए अगर sentence हम देखते है either of the students of your class has done this mistake तो रही हमने थोड़ गर पहले यह भी मनने अभी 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 बताया है आपको either of का भी जो use होगा आपर दो students के लिए होगा यहांपर काफी students हैं यहांपर दो ज्यादा है तो उसके लिए हम क्या करेंगे one of use करेंगे यहांपर one of either of के सान पर one of one of the student of your class has done this mistake I hope आपको defense injection either or neither or में क्या अंतर होता है दो के लिए हम use करते हैं दो से जादा के लिए हम किन का use करते हैं कौन से जोड़े में use होते हैं कौन सा helping वर बाता है कौन सब्जेक्ट होगा यह सब आपको समझ में आ गया होगा तो चलिए friends कुछ और injection example से समझते हैं देखिए not only के बाद हमें पता है not only के बाद हमें सा but also conjunction का हम use करते हैं not only के बाद but also conjunction का use करते हैं और both के बाद हमें सा end conjunction का use होता है यह भी जोड़े के अंदर use होती हैं दोनों conjunction not only के बाद but also और both के बाद end conjunction का use होता है तो चलिए example से इसको better तरीके समझते हैं, तो पहला जो हमारा example है, he is both intelligent and hardworking, he is both intelligent and hardworking, where intelligent और hardworking दोनों है, यह sentence सही है यहाँ पर, ठीक है, he is both intelligent and hardworking, where intelligent और hardworking दोनों है, देखिए both के बाद हमें से पता है, end गने से में जोगा, तो यह सही है sentence, अब देखिए दूसरे sentence देखिए, he is not only dishonest, but also lazy, अब देखिए इसके अंदर, अज़ कहा से आता है, not only but also के अंदर, हमें यह सब को पता है, जो not only के बाद but also आएगा, लेकिन वो क्या करता है, अब देखिए इनकी जो position होती है, वो भी fixed होती है, यानि इसके अनुसार ही आता है, but also के अनुसार क्या आता है, but also के अनुसार not only use हम करते हैं, जो not only use होगा, जो भी not only use होगा, but also के अनुसार आएगा, but also की जो भी condition होगी, उसके अनुसार ही आएगा, जब देखिए, अब देखिए, lazy हमें पता है क्या है कि adjective है, adjective, lazy एक adjective है, तो हमें पता होगा, या हमें पता होना चाहिए, कि जो not only आएगा, वो भी adjective के पहले ही आएगा, यानि but also, अगर noun के पहले है, तो not only भी noun के पहले ही आएगा, अगर but also verbs के पहले ही, तो not only भी verbs के पहले ही आएगा, अगर but also verb के पहले हैं, तो not only भी adverb के पहले ही आएगा, तो यहाँँ पर देखिए, lazy adjective है, то not only distant के पहले ही आज़्छी ही आना सी आए तो हमें पता है dishonest किया है, adjective है, तो यह sentence कै आ है, कई maximum बार position से इसका position is related ही इसमें error आता है position की change करते है जैसे मैंने आपको बता है वैसे ही तो देखिए तो यह sentence क्या हो जाएगा? सही sentence है Ram as well as Sam तो देखिए as well as भी यह conjunction है जो दो noun, pronoun, subject, clause को जोड़ने काम करती है तो Ram as well as his friends are coming तो देखिए क्या sentence सही है? इसके साथ में जो भी यह helping verb आएगी वो इसके नुसार नहीं आएगी वो पहले जो subject होगा इसके नुसार आएगी वो Ram के नुसार आएगी यहाँ पर यह गल्थ होगा यहाँ पर ease आएगा Ram as well as his friends is coming तो देखिए जो यह helping verb जो यूज होगी वो as well as पहले जो subject होगा उसके नुसार आएगी इसके नुसार नहीं आएगी Either or, Neither or जो होगा उनके अंदर जो past में होगा उनके नुसार आएगी तो as well as अगर एक conception यूज हुआ है तो इसके दूर होगा subject उसके नुसार आएगी तो Ram के नुसार आएगी तो याद अच्छेएगा कि यहां से अर राता है बहुत वाएगा अगला जो हमारा जो sentence है not only he cheated his friends not only he cheated his friends but also his parents उसने ना केवल अपने दोस्तों को साथ दोका किया है बलके पने parents के साथ भी किया है मातर पिता के साथ भी किया है तो क्या है sentence सही है अब देखिए not only की position की है position देखिएंगे सबसे पहले ऐसे sentence में हमें सिर्फ not only but also जो भी conjunction होगा उसमें आएगी हमें सिर्फ position देखनी है position कहां पर है position सही है कहांगी but also यह है his parents मतलब noun के पहले आए तो यह भी noun के पहले आना से यह लिग noun के पहले यह कहां आ रहा है यहांपर noun के पहले नहीं आ रहा है यानि his friends की पहले आना से यह यहांपर तो यह sentence क्या होगा गरत होगा accept में sentence कैसे होगा देखिए he cheated he cheated not only he cheated not only his friends he cheated not only his friends but also his parents यह sentence यहांपर सही होगा क्योंकि यहांपर हमने his friends के बाद इसको position कर दिया क्योंकि यह noun के पहले आ रहा है यहांपर भी हम noun puller noun के पहले आ तो हम यहापरी puller noun के पहले ही इसको यूज़ करेंगे यह sentence ही होगा और यह sentence गलत होगा not only but also के case में आप हमेशा पोजिशन देखेगा क्योंकि इसमें जो air रहेगा और पोजिशन से related ही air आता है इसके अंदर क्योंकि जो बाद में but also की जो पोजिशन होगी जिसके पहले वो होगा उसके अंदर क्योंकि आएगा अनय सेंटर देखेए sit either quietly or go away sit either quietly or go away या चुपचा बेठ जाओ या आपसे चले जाओ अब देखिए either or में हमें पता है कि either के बाद or का use होता है सही है हमें पता है कि इन दोनों में either or में जो subject के अनुसार जो subject इसके अनुसार जो helping गरवाएगा वो pass वाले के अनुसार आएगा ठीक है यह भी पता है अब इसमें इस either or में पोजिशन होगी यानि क्या होगा इसमें भी और के अनुसार ही जब जो और के पोजिशन होगी जिसके पहले और होगा यह क्या है वर्ब है वर्ब है और जिसके पहले आएगा उसे के पहले क्या है आधर आएगा उसे के पहले ही neither आएगा nor जिसके पहले आएगा उसके पहले neither आएगा, or जिसके पहले आएगा उसके पहले either आएगा, तो यह verb है तो यह verb के पहले कहां आ रहा है, वर्ब तो यह है यह sentence क्या है, गलत है इसमें भी positions related आते हैं यह advanced level के error है, यह आपर definitely exam मेंते हैं, आपको CGL level P.O. level exams के अंदे, तो देखिए इसके एग्जेक्ट यह सही sentence क्या होगा either either sit either sit quietly either sit quietly or go away either sit quietly or go away तो यह sentence सही होगा, यह गलत होगा आप I hope कि आपको अच्छे समझ में आ रहा होगा कैसे error आते हैं, यह conjunction से related कि common errors में maximum यह पूछता है और यही से error आते हैं, यही error होगा है आपको इनको अच्छे से देख लीजिए